Hello dear students, welcome back to our channel GyanLab. तो जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट थी कि जो रिड्यूस्ड सिलेबस है उसमें से डिलीटेड क्वेश्चंस कौन से नहीं पढ़ने हैं और कौन से पढ़ने हैं, आपके रिक्वेस्ट पर हम खास ये वीडियो लेकर आए हैं। ये वीडियो Biology के पार्ट 1 यानी कि चैप्टर नंबर 1 से लेकर चैप्टर नंबर 8 के जितने भी डिलीटेड क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस इस वीडियो में बताए गए हैं। नेक्स्ट पार्ट जो है Biology पार्ट 2 के जो चैप्टर्स के डिलीटेड क्वेश्चंस है वो जल्दी आपको वीडियो मिल जाएगी। सबसे पहले आप इस वीडियो के चैप्टर्स में से जो डिलीटेड क्वेश्चंस है वो अपने टेक्स्ट बुक पर मार्क कर लीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो जब मिले तो आपका वो काम फास्ट हो जाए। ओके, सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के साथ। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लो और ये वीडियो ज़रूर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना क्योंकि ये वीडियो उनके बहुत काम आएगी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा फर्स्ट चैप्टर जो है reproduction in lower plants and higher plants, इसमें आपके मोस्ट ऑफ the topics हमने कवर कर लिए, मोस्ट ऑफ the नहीं पूरा ही चैप्टर कवर हो गया है। और इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको स्पेसिफिकली मैंने लिखा है that no questions is deletion, यहाँ पर कोई भी क्वेश्चंस डिलीट नहीं हुए हैं, आपको सारे के सारे क्वेश्चंस पढ़ने हैं इस चैप्टर में से, कुछ भी इसमें से डिलीटेड नहीं है। 6 टू 7 मार्क्स का इस चैप्टर का वेटेज है, यहाँ पर कुछ भी डिलीटेड नहीं है, सब टॉपिक आपको कवर करना है, ठीक है। फिर बढ़ते हैं सेकंड चैप्टर की तरफ। तो सेकंड चैप्टर है हमारा reproduction in lower and higher animals. इस चैप्टर में से जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला पार्ट था, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी कि जो 2.1 वाला पार्ट था वो डिलीटेड था। तो आपके फर्स्ट पेज में चैप्टर के एक्सरसाइज का जो फर्स्ट पेज है उसमें से कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, लेकिन जो इसका सेकंड पेज है उसमें से दो क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। तो दो क्वेश्चन कौन से डिलीटेड हैं, देखो मैंने यहाँ पर मार्क किए हुए हैं, क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2, ये दो क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। तो ये दो क्वेश्चंस आपको नहीं पढ़ने, इन दो क्वेश्चंस को छोड़कर आपको सब कुछ पढ़ना है क्योंकि इसमें से और कुछ भी डिलीटेड नहीं है। सो मेक श्योर कि मैंने जहाँ जहाँ जिस जिस क्वेश्चन के आगे डिलीटेड लिखा है सिर्फ वही क्वेश्चन आप इग्नोर करें, लेकिन बाकी के क्वेश्चंस को आप ध्यान से पढ़ें। और ये जो डिलीटेड क्वेश्चंस है इनको भी एक बार एग्जाम से पहले रीड ज़रूर कर लेना, ठीक है, ताकि अगर गलती से आ गया तो आप ब्लैंक ना हो जाएं। फिर आता है chapter number 3 inheritance and variation. इस चैप्टर में से भी कुछ डिलीटेड नहीं है, ये चैप्टर ऑलरेडी हमारा यूट्यूब पर कवर हो चुका है, काफ़ी अच्छा एक्सप्लेनेशन का आपका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया और मैंने अपना काफ़ी अच्छा एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश की है। सो I hope आपको सबको समझ में आया होगा। जिन्होंने अब तक ये वीडियो नहीं देखी है प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाओ, इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन चैप्टर के सारे वीडियोस अपलोडेड हैं, अच्छे से देखो और पढ़ाई करो। सो, इस चैप्टर में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, इस चैप्टर का weightage approximately 6 to 7 marks है। सो मेक श्योर कि आप सारे क्वेश्चंस इसमें से अच्छे से पढ़ लें। अभी नेक्स्ट चैप्टर कौन सा है हमारा? नेक्स्ट चैप्टर है हमारा molecular basis of inheritance, chapter number 4 molecular basis of inheritance. और इसमें से क्या लिखा है मैंने यहाँ पर, ये चैप्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो बच्चे हमारा ऑफलाइन बैच अटेंड करते हैं, हमारे दो बैचेस ऑलरेडी सक्सेसफुल हो चुके हैं। अभी थर्ड बैच फोर्टीन्थ जनवरी से स्टार्ट होने वाला है, जिसके रजिस्ट्रेशन सिक्स्थ जनवरी से खुल जाएंगे।
थर्ड बैच में हम control and coordination chapter start करने वाले हैं। सो अगर आप थर्ड बैच के लिए एनरोल करना चाहते हैं तो ज़रूर 6 जनवरी को जो वीडियो अपलोड होगी वो वीडियो देखिएगा, कैसे एनरोल करना है, कैसे रजिस्टर करना है। तो ये चैप्टर ऑलरेडी ऑफलाइन लेक्चर में ख़त्म हो गया है, लेकिन ऑनलाइन लेक्चर में मैं बहुत जल्द ये चैप्टर स्टार्ट करने वाली हूँ। सो हैव पेशेंस, जल्द ये चैप्टर स्टार्ट होने वाला है। इस चैप्टर में भी आप देख सकते हैं कि कुछ भी डिलीटेड नहीं है। यही चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका वेटेज भी काफ़ी ज़्यादा है और ये चैप्टर बहुत बहुत अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। डीएनए, आरएनए, एंजाइम्स बहुत कुछ है इसमें पढ़ने लायक। सो मेक श्योर कि आप इसके सारे क्वेश्चंस पढ़ें। जिनका ऑलरेडी ये चैप्टर कवर हो गया है तो आप लोग प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो, जिनका कवर नहीं हुआ है तो टेंशन मत लो, मैं वीडियो अपलोड करने वाली हूँ। फिर आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 5 की तरफ। तो चैप्टर नंबर देखो, ध्यान से देखो आप, फोर्थ चैप्टर में कुछ भी डिलीटेड नहीं है। तो जैसे चैप्टर नंबर 5 की तरफ हम बढ़ें, origin and evolution of life, ये चैप्टर पिछले साल तक काफ़ी ज़्यादा डिटेल में हुआ करता था, लेकिन इस साल चैप्टर रिड्यूस होने की वजह से इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चंस डिलीट हो चुके हैं। सो देखते हैं कौन से कौन से क्वेश्चंस डिलीट हुए हैं। आई एम सॉरी, हाँ, आपको याद रखो ऑब्जेक्टिव सारे पढ़ने हैं, मैंने ऑब्जेक्टिव्स मार्क नहीं किए हैं। Objectives, fill in the blanks, true और फॉल्स, मैच द कॉलम, ये सारे हर चैप्टर के पढ़ के जाने, क्योंकि ऑब्जेक्टिव्स कहीं से भी आ सकते हैं, टेक्स्ट बुक के बीच में से, एक्स्ट्रा में से, कहीं से भी आ सकते हैं। तो ऑब्जेक्टिव्स का डिलीशन मैंने नहीं दिया है, मैंने सिर्फ 1 mark question, 2 mark question, 3 mark question और 4 मार्क्स क्वेश्चन के डिलीशन आपको बताए हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फिफ्थ चैप्टर जो है इसके फर्स्ट क्वेश्चन में से, फर्स्ट क्वेश्चन में से ही हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2 जो है ये डिलीटेड है, मतलब ये जो डेफिनेशन है क्वेश्चन नंबर 1 के दो डेफिनेशन डिलीटेड है, ऑर्गेनिक एवोल्यूशन का डेफिनेशन और स्पेसिएशन का डेफिनेशन। फिर जैसे अगर आगे बढ़े हम तो आगे हमको दिखाया जाएगा कि आगे कौन से क्वेश्चंस डिलीटेड है। I am sorry, yes, so आगे देखो, हाँ आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर 2 भी यहाँ पर डिलीटेड है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, question number 2 is deleted, then question number 4, 5, 6 these are deleted, and then question number 8 and question number 9 is deleted from sub question 2। फिर क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ अगर बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 3 में से कौन से क्वेश्चंस डिलीटेड हैं? Yes, see one second, yes, so question number 3 में से आपके ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चंस डिलीटेड हैं, सिर्फ आपको क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ना है। सिर्फ कौन सा क्वेश्चन पढ़ना है आपको? सिर्फ आपको क्वेश्चन नंबर 2 करना है, बाकी सारे क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। तो टेक्स्ट बुक साथ में लेकर बैठो, यहाँ पर जिस जिस क्वेश्चन के आगे मैंने डिलीटेड लिखा है वो वो क्वेश्चन आप टिक करते जाओ। और जैसे कि मैंने आपको बोला match the following, fill in the blanks, MCQ question, ये सारे आपको कंपलसरी सब कुछ अटेम्प्ट करना है। सिर्फ जो डिटेल्ड क्वेश्चंस है, 1 मार्क 2 मार्क के क्वेश्चंस है, उनके शॉर्टकट में आपको बता रही हूँ कि कौन सा नहीं पढ़ना है और कौन सा पढ़ना है। फिर क्वेश्चन नंबर 5 अगर हम देखें, लॉन्ग क्वेश्चंस के सेक्शन में अगर हम जाएँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 1 2 4 ये डिलीटेड है, बाकी बचा 3 5 और 6 वाला क्वेश्चन, ये क्वेश्चंस अनडिलीटेड है, मतलब ये करने हैं। जिन क्वेश्चंस के आगे डिलीटेड है वो क्वेश्चंस नहीं पढ़ने हैं और जिन क्वेश्चंस के आगे डिलीटेड नहीं है वो क्वेश्चंस पढ़ने हैं। लेकिन जो बच्चे 95+ प्लस परसेंट स्कोर करना चाहते हैं तो मेरी उनसे एक ही रिक्वेस्ट और एक ही सजेशन है उनके लिए कि आप लोग सब कुछ पढ़ो, पूरा टेक्स्ट बुक रीड करो, सारे क्वेश्चंस पढ़ो। और जो बच्चे एवरेज परसेंटेज स्कोर करना चाहते हैं, सिक्सटी सेवेंटी परसेंटेज लाना चाहते हैं, तो वो लोग ये डिलीटेड क्वेश्चंस नहीं पढ़ेंगे तो भी चलेगा। और आगे बढ़ते हैं, आगे देखो इसी चैप्टर का ये जो टेबल है, ये च-, ये टेबल भी डिलीटेड है, लेकिन मैं बार-बार आपको बोल रही हूँ कि ये टेबल वगैरह सब आपको पढ़ना है। वैसे तो ये टेबल स्पेसिफिकली हमको बताया गया है दैट इट इज़ डिलीटेड, लेकिन अगर आप ये ऑब्जेक्टिव्स पढ़ लेंगे तो आप बिल्कुल रिग्रेट नहीं करेंगे, क्योंकि कल को अगर इसमें से कोई क्वेश्चन आ गया तो आप आसानी से उसको अटेम्प्ट कर पाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। तो नेक्स्ट चैप्टर में हमको क्या बताया गया है, yes, so let's move on to chapter number six. Chapter number six आपका कौन सा है, प्लांट वाटर एंड रिलेशन। ये चैप्टर भी हमने यूट्यूब पर कंप्लीट कर दिया है। तो इस चैप्टर में से देखो, इस चैप्टर में से भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू में से क्या पढ़ना है, सब कुछ डिलीटेड है, इसमें से सिर्फ क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको पढ़ना है। फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू में से सिर्फ आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़ना है। फिर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में से क्या पढ़ना है, let us see. Question number three में से हमको फर्स्ट नहीं पढ़ना है, सेकंड नहीं पढ़ना है, थर्ड नहीं पढ़ना है, कुछ भी नहीं पढ़ना है, सिर्फ आठवां क्वेश्चन पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर थ्री से हमको सिर्फ क्या पढ़ना है, only eighth question, only you have to study this eighth question. Explain the movement of water in root, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है वीडियो में। अब तक अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो देख लो, आपको मजा आएगा ये चैप्टर पढ़ने के लिए, क्योंकि बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत कम क्वेश्चंस कवर हुए हैं, लेकिन इसका वेटेज काफ़ी अच्छा खासा है। तो इतने से चा-, इतने से क्वेश्चन अगर इतने से पढ़ लोगे तो आपके चार पाँच मार्क्स जो हैं वो जेब में चले जाएंगे। और फिर आता है आपका क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर में से भी आप देख ही सकते हैं क्या पढ़ना है। इसमें से हमको सिर्फ और सिर्फ इसमें से हमको क्वेश्चन नंबर वन कवर करना है, बाकी सारे क्वेश्चंस डिलीटेड है। तो ये क्वेश्चंस अच्छे से ध्यान से टेक्स्ट बुक में मार्क कर लो। मैंने डबल चेक करके ये क्वेश्चन टिक किए हैं, फिर भी आपको ऐसा लगता है कि मैम ये क्वेश्चन पढ़ना है, आपने गलती से डिलीटेड लिख दिया है, तो कोई बात नहीं, क्रॉस चेक कर लेना। मैं भी इंसान हूँ, शायद मुझसे गलती हो गई हो कहीं, लेकिन ज़्यादातर गलती होने के चांसेस कम है क्योंकि मैंने सब कुछ डबल चेक किया है। सो आप भी चेक कर लेना एक बार, मैंने भी चेक किया है। और जितना हो सके उतना डिलीटेड क्वेश्चन अवॉइड करो, जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो क्वेश्चन पढ़ो। आगे बढ़ते हैं सेवन चैप्टर की तरफ। तो सेवन चैप्टर में हमको क्या दिखाया गया है, सेवेंथ चैप्टर में आपका plant growth and mineral nutrition, ये चैप्टर भी मैं जल्दी स्टार्ट करने वाली हूँ। तो इसमें से हमको काफ़ी सारे क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। अगर हम डिलीटेड क्वेश्चंस की तरफ बढ़ें तो कौन सा पार्ट हमको डिलीटेड बताया गया है यहाँ पर, यस, क्वेश्चन नंबर टू देखो, मतलब आपके जो वन मार्क के क्वेश्चंस होते हैं उसमें से आपके कौन से क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। क्वेश्चन नंबर वन डिलीटेड है, टू पढ़ना है, थ्री डिलीटेड है, फोर पढ़ना है, फाइव और सिक्स भी डिलीटेड है, सेवन पढ़ना है। जो मैं सर्कल कर रही हूँ वो पढ़ना है, बाकी जहाँ पर डिलीटेड लिखा है वो नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ओके। टेलीग्राम ग्रुप पे ये सेम क्वेश्चन, ये सेम वीडियो का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। अगर आपने अब तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन पर हमने टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी है, लिंक पर क्लिक करो, आपको ऑटोमेटिकली ग्रुप मिल जाएगा और ग्रुप को ज्वाइन कर लो। जो लोग ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप पर हैं उनको ये पीडीएफ मिल जाएगा।
ओके, अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे देखो क्वेश्चन नंबर थ्री से कौन से कौन से क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री से सारे क्वेश्चंस डिलीटेड हैं और क्वेश्चन नंबर फोर से भी सारे क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। मतलब आपको इस चैप्टर में से सिर्फ और सिर्फ दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पढ़ने हैं। यहाँ पर जैसे कि हमने देखा, सॉरी तीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पढ़ने हैं, बाकी कुछ नहीं पढ़ना है और चार मार्क्स आपके हाथ में हैं। सो मेक श्योर कि जहाँ जहाँ स्कोर कर सकते हो वहाँ स्कोर करो, इन चीज़ों को इग्नोर मत करो। चाहे कितने भी छोटे छोटे चैप्टर्स हो, आप पहले इनको पढ़ के ख़त्म करो, फिर बड़े चैप्टर्स को हाथ लगाओ, तो आपके मार्क्स सिक्योर हो जाएंगे। अब बढ़ते हैं एट्थ चैप्टर की तरफ। तो एट्थ चैप्टर की तरफ देखो हमको क्या बताया गया, रेस्पिरेशन एंड सर्कुलेशन मैंने बहुत पहले ख़त्म कर दिया था ये चैप्टर। इसमें से सिर्फ टॉपिक नंबर 8.5 एंड टॉपिक नंबर 8.16 में से तीन टॉपिक्स डिलीटेड है, तो उसके अकॉर्डिंग सब कुछ पढ़ना है, सिर्फ एक क्वेश्चन डिलीटेड है। कौन सा क्वेश्चन डिलीटेड है? This question, question number three. Only this question is deleted, rest you have to do all the questions. ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने बहुत ट्राई किया है कि आपको एकदम बेसिक से बेसिक मीनिंग से इसका इंट्रोडक्शन दे सकूं। सो, इस तरीके से हमने सारे चैप्टर्स के क्वेश्चंस देख लिए, कौन से चैप्टर डिलीटेड, कौन से चैप्टर में से कितने क्वेश्चंस डिलीटेड हैं। अच्छे से पढ़ो, अब तक भी पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है, आज से पढ़ना स्टार्ट कर दो तो आपका मार्क्स पक्का अच्छे से स्कोर हो जाएगा। एटलीस्ट बायोलॉजी और फिजिक्स के लिए तो हम जितना हो सके उतना आपको प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं फ्री में। आपका बस हमें एक ही चीज़ चाहिए, सपोर्ट और ढेर सारा प्यार। सो, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन पर क्लिक कर दो। अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात का वेट कर रहे हो, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दो। फ्रेंड्स के साथ जितना हो सके उतना वीडियो शेयर कर दो, आपको उनकी ब्लेसिंग्स मिलेगी। और कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताना आपको और कौन से टाइप के वीडियोस चाहिए, ताकि हम कोशिश करें और नई नई वीडियोस लाने की आपके लिए मेहनत करें। पार्ट टू बायोलॉजी के डिलीटेड क्वेश्चंस जल्दी मिलेंगे, तब तक बने रहो GYAN LAB चैनल के साथ, पढ़ते रहो, हेल्दी रहो, खुश रहो। Thank you, see you soon, stay tuned.